बच्पन में कैसे दिखते थे में देखने जा रहा है काफी टाइम आज आपको मेरे ख्याल से लगबक सभी की बच्पन की फोटोस दिखेंगी मम्मी ने चेतना को और मेरे को तयार कर रखा है और हम सीडी में बैठे हुए है मुह में हाट डाले चेतना है यह ममता दी है और मन olika से अधेर को और यह कि म ST yogurt आउने खुक तो 12 की चाल, 12 बारिस हो रही है और आज भी बारिस ही यह पूरे दिन तो काम कुछ रह नहीं जाता है पस घर में बैठो खाना बनाओ खाओ आस ही रहता है इस उसके को मूह देक बशु parfु तो काम सब चौपट है असौज लगावा जिससे तो जब से असौज का मेना क्या होता है तब से समझाया तब से पहली बार ऐसा हो रहा है कि असौज के मेना हम लोग घर में बैठे हो और इतनी बारी सोड़ी है लाइफ में फर्स टाइम मम्नी आपने भी यह से पहली बार सब्सक्राइब करेंगे फिर दिन में काने का टाएम हो जाएगा खाना पर लोगी पूरा दिन ऐसी गुज़र जा रहा है कहीं आना जाना सब चौपट है कई सब ऐसी हो तो पिलालम ब्रिक बनाते आजकी अपड़िट देते आपको बाहर और जमाजम बारइस और प्यूस है वाश्रोम में मम्मी चाय बना रही है पापा टीवी देख रहे हैं मैं आटा कुलने जा रहा हूं तो आज की अपडेट कुछ इस तरीके से हैं हम करते हैं अपना काम सुरू आपसे मिलते हैं तो अभी मारा ब्रिक्फस्ट रेडी है बारिस मिक्के मौसम में बढ़ी ऐसा स्व आने वाले दिन चार दिन तो हम पहुंच चुके खेद में और यहां पे अमारी मम्मी नौ काटके रख दिया मम्मी ने एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा बारा पुएं सायद इतना भारी और पूरा इनौ गिर के सव रखाए ठैवे बिकार रो मिलिये मोशम फिलालिया सव र सब्सक्राइब यह पूर्शाखाव दिखनों नरेंड दिखनों पड़ाव दिखनों पामां पे चोखले दिखनों अमलत रुब्सक्राइब गॉला मंदिर यह इनको तो थी धिलेते हैं कल्ले ती मुख भान लागो यार बीटिमा यह दखो फोन के कैमरे में तो डियस लार सब्सक्राइब करते हैं काम अपना गास अठाके चलते हैं एक गात तो लिनी कियो एक गात आउन पड़न यह तो फो नीचे रखके आता हूं में पंचाइद घर में कोड़े दान के पास में फिर आउंगा एक चक्क्र क्योंकि यह वैसे भी गेली लकड़ी होती है ना मड़ सब्सक्रावाला राण में गरी ले आउंगा इसको में वहां रख्याता है बारिस होगी फिर से तेज रास्ता और खाफिसलन वाला खेत में भी पानी जम चुका है और यह रापंचाइद घर वहां पर रखना है कोड़े दान के पास में रख दिया है चलो अब फिर सभी एक तो फिलाल बारिस में भी चैन नहीं है क्या ही कर सकते हैं गाय बैसों को खिलाना है हम लोग खा रहे तो उनको भूखा कैसे रख सकते हैं तो इसलिए हमको काम करना ही पड़ेगा जब हमें दूथ पीना है दही हानी है घी खान घी खाना ऐसे हाणों पर दूथ खान इस तो अरोमर घाल याओ यह सखरो में बोती हुए रोने मैं इसलिए कुन जालो जारो जिगनस्ट सजा एद्यों चिटान को जिल्दिवर बादना फिर मेली वाली बागले आगो वो मेलियो कि यह वादिया यह फिजाएं बुला रही है तुम्हें एक बार पुन है कि सिर में टोपे डाल आपने टीवीन आपने टीवीन का बहरे गवामी कि दाना का जा जाए अस्ता का लगून पड़ो में लोखर ओ बाब हो इदू बहरे रानियो मैं मैंने सुझादा पांस साथ प पांस साथ पापरे तीन पूद अलके चीता यह अपने लिया कि अधिक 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 बैठा खुरे में तो यह फोट बैट भी वेजन बोड़ा यह मैं खुरी लणा को मीचा बहया घर पुचू मी फटा फट दी मिले शुट्टू ने पूले शुट्टा अलकि तो दूद दूद खाण ले आशान ना या तो फिर की घास लेने तो बारे सुन लेकी तेज में चलता हूं घर पर बैठ चाता हूं से आरशाई में वाइस आज हम जा रहे हैं बच्पन में कैसे दिखते थे काफी टाइम वाद ठीक है तो चली अपनी वीडिया स्टार्ट करते हैं अभी वैसे भी बारी सोरी बार तो कहीं जाने सकते हैं अपना टाइम इसी में यूज कर लेतना एल्बम देखने में कदू कुछ क्रेटिविटी करने तो आज आपको मेरे ख्याल से लगबक सभी की बच्पन की फोटोस दिखेंगी दीदी की चेतना की मेरी I think ममी लोग की भी स अपनी अपनी एल्बम ओपन करते हैं तो फर्स रियक्षिन कैसा रहता है देखते आपका मेरा तो अच्छा ही रहा क्योंकि मैं क्यूट साता था ना ओ मैग्वाद चलिए इस पर तो सबसे स्टार्टिंग में है नाना जी की फोटो नाना जी अपने जवानी का टाइम पर ऐ से बात कर रही है बैक्राउंड नोई साइगी से लिए बट यह दो और मेरे को देखो वाई साव यह तो पड़ाकों बन गए यह देखो रेडियो ओ पीके यह दुनिया गोल है यह आई चेतना लाल दंत मंजन कडब लेके मेरे हाथ में वही कैमरे का कवर पापा फोटो वगरा क्लिक करते थे तो मैं कवर पकड़ेता था हमेशा से चाक वाली खे पता नहीं किया कुछ स्पोर्ट बगरा पड़े और माते बें दूआंक बनी हुए थी बच्पन में दाने हो गयते मिरे को तो दानों के चक्कर में पाल जड़ गयते तो मेरे दूआंक यानि की दौर तो चारांक बनी हुई है और यह दसरे की दिन की फोटो है यह रहे हमार संदय में जाने के लिए टायर हो चुके है यह दीखो मेरी हल्की फुल की स्माइल और चेतना की स्माइल थी दिखा रही है कि यह ठीना मुमी के साथ मैं आवे क्योंकि मैं उस टाम पे सो रहा था है इंसमें अस तैम पर बहुत पतले थी मुमी के दात दान दिखाय दे रहे ह यह जो फोटो जो वगरा है यह इसी रूम के मेरे स्टूडियो जो मैंने बना रहा है उसी रूम के खड़की के पास की यह ओ इसमें तो भया बंडी पकड़के पैन पकड़के में डांस कर रहा हूं यह बले बले यह देखो दो चुटिया में अधार बच्पन में सहीध है द्रस्नी बुआ चेतना पापा वर में चार लोग है इसमें सब लोग पूरे गाहों के गैंग मतलब जितनी पहले से थी यह पवन है जिनको आप नहीं जानते वो लोग है पवन है यह रेखा बुआ है यह मैं हूं और यह बॉबी दी है यह द दरस्नी बुआ है मुं में पोडियो का सबसे फेवरेट लुक सबका मतलब एक ही पोज होता था तो उस पोज में मॉसी हमारी से यह देखो पता नहीं कौन सा पोज आए मॉसी सब बीटे देखी तब इसे गी और राइट साइड में हमारे मामा जी बड़े मामा और यह हमारे ताओ जी और ताई जी पापा की साधी बाराती दद्दा भी था यहां पर थोड़ा से फेस आरका दद्दा यह देखो यह देखो सेम वही मॉसी वाला पोज नेलू दिखा भी है यह नेलू दिखा भी है सबके खतरनाग फोज है बच्पन के यह हमारे सबसे बड़े ताओ जी जिस टाइम पर गोल इसने महिनत लगती थी फोटो निकालने में तो यह जो रील देख रहे हैं आप ऐसी रील होती थी रोल होता था इसका ही कैमरे के अंदर जब रोल पड़ता था उसके बाद फोटो क्लिक होती थी तो इसमें कहीं अभी भी देखो ऐसे अगर लाइट पड़े ही उस तरब से तो दिखाए देते हैं यह को यह रील इसमें एक तम अलग कलर विजन वाले टाइप की फोटो जोती देखो इनकी दुलाई होती है तब जाके फोटो निकलती है यह तो इतनी मेहनत का काम होता है पहले से फोटो वगरा क्लिक करने के बाद फोटो निकल वाना तो बढ़ी आज का दिन भी काफी अच्छा रहा बचपन की फोटो देखी मैंने अपने चाइल्ड रूट की मेमरी बहुत अच्छा लगा और आज कल कुछ ब्लॉक स्पेशल भी नहीं बन रही क्यों है बारी सोरी कहीं जाने सकते कुछ कर नहीं सकते काम तो यह सीलिए नॉर्मल सी बन जल्दी मिलते गाइज नेक्स लोग में थैंक यू सुमच पोचिंग बाइबाए